दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में आपका यहाँ पर volt LTE show nahi ho raha hai, आपके फ़ोन में volt LTE यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है आपके स्टेटस बार में, आपके नोटिफिकेशन स्टेटस बार में, तो आपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप volt LTE कैसे इनेबल करेंगे। अगर आपका volt LTE show नहीं होगा आपके फ़ोन में तो जो आपका फ़ोन होगा आपका अच्छे से कॉल नहीं करेगा। आप किसी को भी कॉल लगाएंगे तो आपका जो कॉल होगा वो अच्छे से नहीं होगा, आपका जो वॉइस होगा वो अच्छे से आपको सुनाई नहीं देगा। तो अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर वोल्ट को इनेबल करना चाहते हैं तो आप कैसे इनेबल करेंगे। वोल्ट सेटिंग को इनेबल करने से जो आपका कॉलिंग होता है, चाहे आपका वीडियो हो या आपका ऑडियो कॉल हो, आपका अच्छी क्वालिटी में होता है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आपके फ़ोन में वोल्ट देखने को नहीं मिल रहा है तो आप कैसे इसे इनेबल करेंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, सबसे पहले आपको ये चेकआउट करना होगा कि आपका जो सिम कार्ड है वो आपका यहाँ पर अच्छे से वर्क कर रहा है या नहीं, यानी कि आपका सिम कार्ड बंद तो नहीं है। आपको एक बार अपने सिम कार्ड को बाहर निकालना होगा और फिर से आपको डालना होगा, आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर आपका नहीं फिक्स होता है तो आपको यहाँ पर करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग ओपन करना होगा। जैसे आप यहाँ पर सेटिंग को ओपन करते हैं उसके बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना होगा। जैसे आप यहाँ पर नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपको सॉफ्टवेयर अपडेट। तो आपने मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है उसे आपको चेकआउट करना होगा, कहीं आपके सॉफ्टवेयर में अपडेट तो नहीं आया है, एक बार आपको यहाँ पर चेकआउट करना होगा। जैसे हम सॉफ्टवेयर पर क्लिक करेंगे, सॉफ्टवेयर पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया होगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और आपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेंगे। जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा हमारे सॉफ्टवेयर में कोई भी यहाँ पर अपडेट नहीं आया है। तो हम यहाँ से बैक आते हैं, यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको सेटिंग में आना होगा और आपको एक कनेक्शन के नाम से सेटिंग मिल जाएगा या आपको नेटवर्क के नाम से मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आ जाएगा मोबाइल नेटवर्क, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा नेटवर्क मोड, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको देखना है कि आपका जो L T G, three G, two G auto connect set है या नहीं, यानी कि यहाँ पर आपको अपना ऑटो कनेक्ट सेट करके रखना होगा। अगर आप यहाँ पर टू जी या थ्री जी आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो कॉल होगा वो अच्छे से नहीं होगा। तो यही आपको चेकआउट करना होगा अपने दोनों सिम के अंदर। अब यहाँ से आपको बैक आना होगा और एक बार अपने मोबाइल फोन को आप स्विच ऑफ करेंगे, यानी कि उसे आपको बंद करना होगा और फिर से आप ऑन करेंगे, आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा।
अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी यहाँ पर फिक्स नहीं होता है तो ये आपको मोबाइल नेटवर्क के अंदर आपको एक वोल्ट सेटिंग देखने को मिल जाएगा। जैसे कि हम आपको दिखाते हैं, हमारे सेकेंड फ़ोन में है, हम यहाँ पर अपना सेकेंड फ़ोन लेते हैं और इसके अंदर हम आपको दिखाते हैं वो सेटिंग कहाँ पर आपको मिलेगा। तो सबसे पहले हम अपने फ़ोन को अनलॉक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग को ओपन करना होगा। जैसे आप सेटिंग को ओपन करते हैं और यहाँ पर आपको मिल जाएगा मोबाइल नेटवर्क, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करते हैं उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा वोल्ट इनेबल्ड सेटिंग। तो आपको इस सेटिंग को अपने फोन के अंदर इस तरह से इनेबल कर लेना होगा। अब आपका यहाँ पर सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा अगर आपके फोन में वोल्ट सेटिंग इनेबल नहीं हो रही है। और एक बात को आपको चेकआउट करना होगा, अगर आप वाईफाई से यूज करेंगे अपने फोन को, यानी कि वाईफाई से कनेक्ट करके रखेंगे तो आपका वोल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको अपने वाईफाई से कनेक्ट नहीं करना है किसी के, तब आपको वोल्ट देखने को मिलेगा। तो ये आपको हमेशा चेकआउट करके रखना होगा, तब आपका ये सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।